Hi everyone, my name is Smita Minz. Welcome back to My Channel. So आज इस वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है difference between assessment of learning and assessment for learning. ये आप लोगों का BEd 3rd semester का एक सब्जेक्ट रहता है assessmentinlearning. उसका फर्स्ट यूनिट का ये एक टॉपिक है। यहाँ पे आप लोगों को assessment के बारे में पढ़ना होता है, यानी कि आकलन क्या होता है, और Assessment Of Learning भी आप लोगों का एक टॉपिक रहता है जिसकी वीडियो मैंने बना करके डाली हुई है। एंड assessment For Learning भी आप लोगों का एक टॉपिक रहता है, इसके ऊपर भी डिटेल्ड वीडियो जो है मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगी। सो, आज जो हम डिस्कस करेंगे वो इसका डिफरेंस बिटवीन है कि Assessment Of Learning क्या होता है एंड assessment For Learning क्या होता है, इनमें क्या अंतर होता है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स को हम देख लेंगे। सो, स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो और फर्स्ट पॉइंट देखते हैं। Assessment of learning is based on examination while assessment for learning is based on learning. यानी कि यहाँ पे बोला गया है जो Assessment Of Learning होता है ये परीक्षा पर जो है बेस्ड रहता है, यानी कि आधारित रहता है। यानी कि आप अगर आपको आकलन करना है कि बच्चे कितनी चीज़ें सीख पाए तो आप किस प्रकार से आकलन करेंगे, एग्ज़ाम्स लेकर के, यानी कि परीक्षा उनकी लेकर के आप ये जानेंगे कि बच्चे कितना सीख पाए हैं। और वहीं अगर हम assessment For Learning की बात करें तो यहाँ लिखा हुआ है इज बेस्ड ऑन लर्निंग, यानी कि assessment For Learning में आप इस प्रकार से आकलन करते हैं ये देख करके कि बच्चे कितनी चीज़ों को सीख रहे हैं, यानी कि जो उनकी अधिगम की प्रक्रिया हो रही है, जो लर्निंग प्रोसेस हो रहा है वो किस तरीके से हो रहा है, बच्चे कितनी चीज़ों को समझ पा रहे हैं, कितना ज्ञान वो ले पा रहे हैं। तो ये हो गया पहला डिफरेंस कि Assessment Of Learning जो है एग्जामिनेशन पे आधारित होता है एंड assessment For Learning जो है वो सीखने पर ही आधारित होता है कि बच्चे कितना सीख पाए, उसी से ही आप उनका आकलन करते हैं। नेक्स्ट और सेकेंड पॉइंट है हमारा assessment of learning begins at the end of a fixed period and course of learning. यानी कि हम Assessment Of Learning कब करते हैं, यानी कि आकलन बच्चों का कब करते हैं, जब हम कोई चीज़ उनको पढ़ा रहे होते हैं और वो टॉपिक या वो चैप्टर या जो भी आप पढ़ा रहे हैं उसका ड्यूरेशन, जो टाइम पीरियड है वो जब एंड होता है, यानी कि वो टॉपिक जो है वो अपने समाप्ति की ओर रहता है, जब समाप्त हो चुका होता है तब आप ये आकलन करते हैं, जिसको कि हम Assessment Of Learning बोलते हैं। While assessment for learning continues during classroom teaching, और assessment For Learning जो होता है वो निरंतर चलने वाली एक प्रक्रिया है जो कि आप अपने क्लासरूम टीचिंग के दौरान ही बच्चों का आकलन कर सकते हैं कि बच्चे कितना सीख रहे हैं। तो क्या अंतर देखा हमने यहाँ पे? Assessment Of Learning यानी कि जब आप चीज़ें सारी पढ़ा चुके होंगे उसके बाद आप उनका आकलन करेंगे, और assessment For Learning यानी कि जब आप पढ़ा रहे हैं उस पढ़ाने के साथ साथ में ही आप उनका आकलन करते चलेंगे। नेक्स्ट और थर्ड पॉइंट जो है हमारा वो यहाँ लिखा हुआ है, assessment for learning is fraught with fear and stress. यानी कि जब हम आकलन करते हैं, Assessment Of Learning जब हम करते हैं, वहाँ पे इस प्रक्रिया में जो है थोड़ा सा भय और तनाव जो है वो शामिल होता है। अब फियर या स्ट्रेस यानी कि जो भय और तनाव है वो क्यों यहाँ पे रहता है? क्योंकि हमने पहले पॉइंट के पहले लाइन में देखा है assessment of learning is based on examinations. अब जहाँ पर भी एग्जामिनेशन या परीक्षा की बात होगी, परीक्षा लेकर के अगर आप बच्चों का आकलन करेंगे तो जाहिर सी बात है कि उनको थोड़ा भय रहेगा। जो बच्चे नहीं पढ़ते हैं, उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता, उनको उनकी तैयारी अगर नहीं है परीक्षा देने की, उनको तो डर और तनाव रहेगा ही। पर जो बच्चे पढ़ते भी हैं उनको भी कहीं ना कहीं ये रहता है कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, जिस, जिस प्रश्न की हम तैयारी कर रहे हैं वो प्रश्न आएगा या नहीं। तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे आ जाती है Assessment Of Learning में, क्योंकि ये एग्जामिनेशन बेस्ड होता है, इसलिए यहाँ पे बच्चों में थोड़ा फियर एंड स्ट्रेस रहता है। आगे लिखा हुआ है while assessment for learning creates an enjoyable environment, यानी कि Assessment For Learning जो है वहाँ पे इतना भय या तनाव नहीं रहता, वहाँ बच्चे चीज़ें इंजॉय करते हुए सीखते हैं, एक इंजॉयबल जो है इन्वायरमेंट रहता है, क्योंकि उनको किसी परीक्षा का भय नहीं रहता। उनका आकलन सीधे-सीधे इस पर आधारित रहता है कि वो कितना सीख रहे हैं या कितना समझ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है fourth point, the role of teacher in assessment of learning is important, whereas the role of student is important in assessment for learning. तो यहाँ पे ये कहा गया है कि Assessment Of Learning में टीचर की भूमिका को महत्वपूर्ण बताया गया है। अब टीचर की भूमिका महत्वपूर्ण क्यों होगी? क्योंकि Assessment Of Learning जो आकलन हम करते हैं वो हम परीक्षा लेकर के करते हैं। परीक्षा लेने के लिए एक टीचर की आवश्यकता होती ही होती है, इसलिए यहाँ पे रोल ऑफ टीचर जो है इम्पोर्टेंट बोला गया है। और उसी में हम दूसरी तरफ देखें Assessment For Learning की जब बात करते हैं, यहाँ पे स्टूडेंट की भूमिका को महत्वपूर्ण बताया गया है या इम्पोर्टेंट बताया गया है, और वो इसलिए क्योंकि स्टूडेंट चीज़ों को कितना सीख पा रहा है, समझ पा रहा है, इस पर ही उसका आकलन होता है। इसलिए यहाँ पे स्टूडेंट की भूमिका assessment For Learning में महत्वपूर्ण होती है और टीचर की भूमिका Assessment Of Learning में महत्वपूर्ण होती है। नेक्स्ट पॉइंट हमको देखना है, Assessment of Learning is based on rote learning of information and facts. यानी कि जो Assessment Of Learning होता है उसमें ये कहा जा रहा है कि यहाँ पे रटने वाली चीज़ें ज़्यादा होती है कि आपको कक्षा में क्या हो रहा है, क्या टॉपिक चल रहा, क्या चैप्टर है, क्या कॉन्सेप्ट टीचर जो है बच्चों को बता रहा है, वो क्लियर हो या ना हो, लेकिन आपको जो भी पढ़ाया जा रहा है वो आपको रटना होता है, अपने दिमाग में बैठा लेना होता है। चाहे आप अपने दिमाग में उसको समझ करके बैठाएं या फिर आप उसको रट करके अपनी मेमोरी में रखें, क्योंकि यहाँ पे जो आकलन होगा Assessment Of Learning में वो एग्ज़ाम्स यानी कि परीक्षा पर आधारित होगा और परीक्षा पास करने के लिए आपको हर चीज़ की जानकारी होनी चाहिए। अब उस जानकारी को आप समझ के अपने दिमाग में रखें या फिर आप रट करके रखें। तो यहाँ पे माना जाता है कि रोट लर्निंग यानी कि रटने वाली जो प्रोसेस है वो यहाँ पे ज़्यादा होती है Assessment Of Learning में। Whereas assessment for learning for uh, assessment for learning is based on knowledge and understanding. Assessment for learning जो है वहाँ जो आपकी अधिगम है, जो सीखने की प्रक्रिया है, वहाँ पे इस बात पे ध्यान दिया जाता है कि आप कितना ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं एंड आप कितनी चीज़ों को समझ पा रहे हैं। नॉलेज यानी कि ज्ञान एंड अंडरस्टैंडिंग यानी कि समझ पाने की क्षमता कि आप कितना समझ रहे हैं। तो Assessment Of Learning में बच्चों को बहुत प्रेशर रहता है, इसलिए वो हर चीज़ को रट लेते हैं। Assessment For Learning में प्रेशर नहीं रहता किसी भी प्रकार का बच्चों पर, इसलिए वो रटते नहीं हैं बल्कि कॉन्सेप्ट्स को एंड चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं, ज्ञान को लेने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है, in the assessment of learning it can not be assured that the child has attained complete knowledge and competencies. यानी कि Assessment Of Learning में हम हमको संतुष्टि नहीं हो पाती, एज अ टीचर हम ये कंफर्म नहीं हो पाते या अश्योर नहीं हो पाते कि बच्चा जो है वो जो भी हम पढ़ा रहे हैं उस चीज़ को समझ चुका है, अच्छी तरीके से सीख चुका है, उसकी ज्ञान में बढ़ोतरी हुई है या उसकी स्किल्स में बढ़ोतरी हुई है, ये हम पता नहीं लगा सकते।
Whereas the teacher can assure this in the assessment for learning. जबकि हम Assessment For Learning की बात करते हैं, वहाँ पे हम इस बारे में संतुष्ट हो सकते हैं कि बच्चा कितना सीखा या समझा है। Assessment Of Learning तो एग्ज़ाम बेस्ड होता है, यानी कि वहाँ पे परीक्षा लेकर के आकलन बच्चों का किया जाता है। अब परीक्षा में तो हो सकता है कोई बच्चा पढ़ के परीक्षा दे रहा हो, अच्छी तरीके से चीज़ों को समझ के, कोई हो सकता है कहीं से चीटिंग करके दे रहा हो, कोई हो सकता है कि उसको समझ तो नहीं आया पर वो परीक्षा के भय में सारी चीज़ों को रट लिया। तो यहाँ पे हम पता नहीं लगा सकते कि एक्चुअल में बच्चे को चीज़ समझ आई है या नहीं, या उसको ज्ञान की प्राप्ति हुई है या नहीं। बल्कि Assessment For Learning जो है, यहाँ पे किसी प्रकार का परीक्षा नहीं होता, बच्चों पे किसी प्रकार का प्रेशर नहीं होता, कोई तनाव नहीं होता। अधिगम की प्रक्रिया के साथ साथ ही उनका assessment यानी कि आकलन जो है होता रहता है। तो यहाँ पे टीचर संतुष्ट हो सकता है कि हाँ, हमने जो पढ़ाया वो बच्चों को समझ में आया। नेक्स्ट पॉइंट है, in the assessment of learning the child is divided into categories of pass और फेल। यानी कि Assessment Of Learning जब होती है, जब आकलन होता है, तब हम बच्चों को यहाँ कैटेगरीज में बांट देते हैं कि ये बच्चे पास हुए, ये बच्चे फेल हुए। Whereas in assessment for learning the child is helped to learn rather than pass और फेल। यानी कि जब हम Assessment For Learning करते हैं, यानी कि सीखने की प्रक्रिया के साथ साथ ही उनकी आकलन की प्रक्रिया भी चलते रहती है, उस समय हम बच्चों की सहायता कर सकते हैं, उनकी जो भी दुविधा है, उनकी जो भी समस्या है उसको दूर करने में और उनकी अधिगम की प्रक्रिया को बेहतर बनाने में। तो ये भी एक अंतर होता है assessment of learning and assessment for learning का। Assessment Of Learning में बच्चों का आकलन करके सीधा उनको कैटेगरी में बांट देते हैं पास और फेल की। Assessment For Learning में ऐसा नहीं होता है, पास और फेल जैसी कोई कैटेगरी नहीं होती। हर बच्चे को उनके इंडिविजुअल डिफरेंसेस के तहत जो है देखा जाता है, उन पे ध्यान दिया जाता है और उनकी अधिगम की प्रक्रिया को और बेहतर करने में उनकी हेल्प की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, competition among children is important in assessment of learning while assessment for learning is based on students cooperation. यानी कि जहाँ पे Assessment Of Learning की बात आती है, यहाँ पे बच्चों के बीच काफ़ी कंपटीशन रहता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे परीक्षा होनी है, परीक्षा के बाद आपको कैटेगरी में बांटना है कि आप पास है या फेल है, तो यहाँ पे तो प्रतियोगिता की भावना जो है वो आएगी ही, कंपटीशन की फीलिंग जो है वो रहेगी ही। जबकि assessmentforlearning में इस तरीके की चीज़ नहीं होती। यहाँ स्टूडेंट्स का आपस में कोऑपरेशन रहता है। मान लीजिए मैं स्टूडेंट हूँ और आप भी स्टूडेंट हैं, तो किसी चीज़ में मैं आपकी सहायता करूँगी समझने में, तो किसी चीज़ में आप मुझे सहायता करेंगे कुछ चीज़ सीखने में। यानी कि यहाँ परीक्षा नहीं रहती तो कंपटीशन का उतना फीलिंग नहीं रहता एंड आपस में मिलजुल करके बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं, सीखते हैं और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमको देखना है, assessmentoflearning is quantitative. Quantitative कहा गया है Assessment Of Learning को। क्वांटिटेटिव इसलिए क्योंकि यहाँ पे हम मार्क्स देते हैं या उनको परसेंटेज देते हैं या उनकी रैंकिंग करते हैं, हर चीज़ को हम नंबर्स के थ्रू जो है शो कर सकते हैं। While assessmentforlearning can be both quantitative and qualitative, यानी कि assessmentforlearning जो है ये क्वांटिटेटिव भी होता है और ये क्वालिटेटिव भी होता है। कुछ चीज़ों में हम इनको मार्क्स दे सकते हैं तो वो क्वांटिटेटिव आ जाएगा, और जो हम उनकी सीखने की प्रक्रिया को बेहतर बना रहे हैं यानी कि हम उनको एक क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं, तो यहाँ से हम क्वालिटेटिव भी इसीलिए कह पा रहे हैं कि बच्चे जो है सिर्फ चीज़ों को रट नहीं रहे हैं या सुन नहीं रहे हैं, बल्कि उसको समझ रहे हैं, अपनी दिमाग में रख रहे हैं। तो Assessment Of Learning की बात आएगी तो वो सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटेटिव रहेगा, पर assessmentforlearning की बात आएगी तो वो दोनों रहेगा, क्वांटिटेटिव भी एंड क्वालिटेटिव भी। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है assessmentoflearning is one sided, यानी कि ये जो Assessment Of Learning है इसको वन साइडेड कहा गया है। वन साइडेड इसलिए क्योंकि इसमें अलग-अलग चीज़ों पे ध्यान नहीं दी जाती। यहाँ पे आपका पूरा फोकस जो रहता है सिर्फ एग्जामिनेशंस पे रहता है और उस एग्ज़ाम में बच्चा किस प्रकार का परफॉर्मेंस दिया, इसी में सारा ध्यान रहता है। While assessmentforlearning is multilateral, यानी कि जब हम assessmentforlearning की बात करते हैं वहाँ पे पास फेल परीक्षा ये कॉन्सेप्ट नहीं रहता। यहाँ पे हम बच्चों को सी-, समझ आ रहा है कि नहीं, बच्चों, बच्चे कुछ सीख रहे हैं कि नहीं, बच्चों को कुछ प्रॉब्लम है क्या, कुछ प्रॉब्लम है तो हम उसको कैसे हल कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों पे जो है ध्यान दिया जाता है, इसलिए यहाँ पे इसको मल्टीलेटरल कहा गया है। Assessment Of Learning की बात आएगी तो वो वन साइडेड कहलाएगा, assessmentforlearning की बात आएगी तो वो मल्टीलेटरल कहलाएगा। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट हमारा है डिफरेंस का, Assessment of learning is student based, has to make a complete effort, यानी कि स्टूडेंट्स को ही यहाँ पे सारा uh, जो एफर्ट है वो लगाना पड़ता है, क्योंकि जो अल्टीमेटली जो एग्ज़ाम्स देना है, जो परीक्षा देनी है, वो कोई टीचर तो देगा नहीं, पेरेंट्स तो देगा नहीं, प्रिंसिपल तो देगा नहीं, परीक्षा में बच्चों को ही शामिल होना है। तो सारा जो मतलब मेन कार्य जो आप बोल सकते हैं वो रहता है स्टूडेंट का ही, कि जैसे तैसे भी पढ़ो और अपना एग्ज़ाम जो है वो पास करो। While assessment for learning involves the efforts of the student, teacher and parent trio, यानी कि जब हम आकलन करते हैं Assessment For Learning को लेकर के चलते हैं, Assessment For Learning में यहाँ पे ट्रायो देखने को मिलता है, और ट्रायो यानी कि तीन लोगों का या जो है मिश्रण यहाँ पे हमको देखने को मिलता है। तीन लोग कौन होंगे? एक होगा स्टूडेंट जो पढ़ेगा, एक होगा टीचर जो उसको पढ़ाएगा और उसकी जो भी दुविधा है उसको हल करेगा, और एक होगा पेरेंट यानी कि जो उसके माता पिता हैं या जो भी उसके गार्जियन है वो भी उसको हेल्प करेंगे आगे बढ़ने में। तो ये भी एक अंतर होता है इन दोनों का। Assessment Of Learning की बात करेंगे तो पूरा जो एफर्ट है वो स्टूडेंट को ही लगाना पड़ता है क्योंकि उन्हें परीक्षा पास करनी होती है। Assessment For Learning की बात करेंगे क्यों, तो यहाँ पे क्योंकि कोई परीक्षा नहीं होती तो सभी लोग मिल के आपस में काम करते हैं, अधिगम की प्रक्रिया को बेहतर बनाते हैं। स्टूडेंट भी अपना एफर्ट देता है, टीचर भी अपना एफर्ट देता है और स्टूडेंट के जो पेरेंट हैं वो भी अपना पूरा पूरा योगदान इसमें देते हैं। तो ये 11 पॉइंट्स थे जो डिफरेंस बिटवीन है आपका assessment of learning and assessment for learning का। इसको आप अच्छे से देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए कि अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए तो आप अच्छे से इस क्वेश्चन को जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे ही एंड करते हैं हमारा आज का वीडियो। सारे पॉइंट्स आपको क्लियर होंगे, समझ में आए होंगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को एंड फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर से शेयर करिएगा ताकि इस तरीके के कंटेंट एंड नोट्स जो है सभी स्टूडेंट्स तक जा सके। सो, मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.